और हसके कहने लगे कि वो पपोड़े भी किनाए लिए खुश्टवी की बात तो उसके हाँ उसने कार रोकी उतर की बेल दी अंदर से उसके दोस्त बाहिर आए तो आगे उसने चिहरा अपना मुँ आगे करके कहने लगे बहुत बड़े बजूब आगे बड़े दरवाजा खो मुझाफा करें ये बाती एक दोस्त ने साह गिर्खाना से कहने उसने दरवादा खोला हजरे बाला को हाट दिया हजरत को उठाया कमरे में ले दिया वुदू करवाया जमाज चे नमाज होई शाह खोला अगले साथ हज़ते बाला का जाना फिर हुआ वही साहाब लेने आए अब हजरत को क्या मालूम कि किस रज़ते जा रहा है जब टैम हुआ असर का तो हजरते वाला ने पूशा कि असर की नमाज ने कहा हजरत जहां पर साल नमाज पढ़ी थी वही नमाज पढ़ेंगे वही चाहे कि लिए है और मैं बहुत अच्छा है अब ये अपने दोस्त के म साइन पे पहुंचा है और दर्वादा बेल दी अंदर से सहब आयो इतनी बड़ी ताड़ी इतनी बड़ी ताड़ी जर पे टोपी हाथ दोस्त ने दोस्त को न पहचाना वो मुल्क ऐसा है कि मुबाइल काम करते हैं मुलकाते बहुत कम होती है हर बंदा अपने श्कर में सहब उससे कहने लगें कि साहब खाना का नाम लेके उन्हें बेझें उन्हें बेझें वो क्योंनी आया बाहर जो वो हच पड़ा हच के कहने लगा मैं ही तो हूं मैं ही तो हूँ तो चिहरे से तोपी से तस्वी से उसके दिमाग में ना आया कि ये मेरा दोस है वो तो ऐसा हिदा जैसे होते हैं लंडर में उसके बाद उसने हज़रते वाला को बहुत मुहबब से लिया हाथ पकड़ा अंदर ले लिया बिठाया अब ये दोस्त उसके कहने लगा कि तबलीगी जमाद में कितने दिन लगा रही हैं वो ये समझा के तबलीगी जमाद वाले मुस्चिद में मिल गए वो इसको साथ ले गए ये सारा रदो बदल उसका हो गया तो वो दोस्त कहने लगा कि तबलीगी जमात का तो नाम सुना है कभी चला नहीं है कहा कि भई ये इतने धाचे में फरक आ गया उसने कहा कि सब इन बजर्वों की बर्कत से आ गया सब फरक इन बजर्वों से बर्कत से आ गया मैं तुम्हें बता नहीं सकता हूँ कि जब मैंने पिछले साथ गाड़ी का दर्वादा खोलकर तो आसरा देने के लिए हजरत ने अपना हाथ खोला मैंने अपना हाथ खोलके हजरत के हाथ में हाथ दिया उसके बाद तोपी रख ली कोई नमाद नी छोड़ी और बाद भी कटवाने छोड़ दी उस दिन के बाद आज के दिन ये मेरी हालत हो गई है एक मसाफ़े की वज़ादे अल्ला ताला ने ये निजाम रखा है ये चाहत पर मौफूफ है हम इरादा करें इरादा करें इरादे के बाद अमल का इरादा करें तो अल्ला ताला तोफीख लेते हैं तो उस बंदा ए खुदा ने उसके दिल में इरादा भी आ गया कि अल्ला के बड़े नेक बंदे आए ने तो उसके सीने में तमाम क्या फियात उतर गया मेरे दो तीन सफर हजरत वाला के साथ हुए तो सॉदिया में सॉदिया में जहां रहाई शौब वुदू वहां साहल होता है आप लो हुद्जाज कराम वहां गए है तो हजरते वाला फरमाते कि वो वुदू खाना जो सॉदिया ने बनाए है फरमाते हुदू वहां कर रहा है तो लाला आबिद हज़रते वाला को वहां ले जाते अब कभी सीढ़ हैं इसी ये उतरते कभी वहुत ही वह बजली वाली उतरते कभी चड़ते तो एक दे मैंने हावज आवज साथ मैंने कहा कि बई दो तीन मेरे सफर होए तो मैंने कहा कि लाला भी हज़रते वाला को वज़ू हम यहां करा दिया पर गुसर खाना में बड़ा है तो जहां रहाई शोटी है राती कहने मिलें कि सब कुछ के बावजूद यहां आदा वज़ू तो ज़ूरी ही खड़े हो के करना पड़ता है और हदरत वाला ने खिलाव सुन्यत तरीके से वज़ू नहीं कर गाया तो सुन्यत के म मताफ़ वज़ू करने के लिए मशक्कत उठाते हैं वज़ू खाने में आते हैं फिर वहाँ बिठाते हैं फिर वहाँ से उठाते हैं ताके वुदू सुन्रत के मताबिक बुए इस तमाम ताहरीक के पीछे अपने मकबूल बंदे सरपरस्थी के लिए अताती है और मकबूल बंदे अवाम में से भी अदाती है एक साहब हदर शाह साहब रहमतुलाले के मिनने वाले से खुशाब के एक चस्प में रहते थे खुशाब काती है वो हमारे दफ्तर भी हत लिखते हमेशा हत लिखते दो माँ के बाद्धार भरीयत का जब पहला यहां जल्सा हुआ फिर दूसरा हुआ फिर तीसरा हुआ तो एक साहब कहने लगे के जो फलाने साहब हैं वो आए हुए हैं और उस दरफ के नीचे बैटे हैं तो मैं उनको मिलने के लिए जिया मैंने उनको कहा कि आपो यहां बैटे हैं पता चला कि यह तीसरी कांफरंस है तीनों सालों से आ रहे हैं तीनों सालों से आ रहे हैं हजरत शाह साहब के बुरीद और अकीदत मंग हैं और तीनों सालों से इस शीशम के दरफ के दीए आके उप्रा बिचा के बैठ जाते हैं, नमाज पढ़के पलड़के वहां चले जाते हैं, और जब सर सुनके चले गया, बताया ही नहीं कि मैं आया हूँ, इस बंदे की दुआएं, इसकी तवज्जवाद, ये हम तमाम दोस्तों के शामले हाल रही, तो इस तरह करके, ये हम यहां अब मुझे आप से तिर्फ एक बात करने हैं, दो तिर्जवाद, तो वो इस तरह कि हमारे जो थे ना हजरत मौलाना मुहमद यूज़ता, जब वो चुहत्तर का फैसला हुआ, चुहत्तर का फैसला हुआ था, वजीर आधर ने एलान की, कौमी असम्वली पाकिस्तान की, और वजीर आधर उस में इनके फुफर की अबारत लिखी गई, मुम्किन नहीं था, अस्बाब में मुम्किन नहीं था, अल्ला तो हर चीज़ के कादिर हैं, तो अबारत लिखी गई, और तमाम ये जो आला, ये हम में बोल रहूं हूँ, य ये गए, कि दुनिया में जहां चाल इंसान बसते हैं, वो ये इलान सुनेंगे, अमरीका में सुनें गया, बरतानिया में सुनें गया, पूरे इसलामी मुलकों में सुनें गया, कादियानियों के दोनों गरुप काफिर, कादियानियों के दोनों गरुप काफिर, ये भी ये एलान हुआ तो फर्माते थे कि मिर्ज अगुला महमद ताद्यानी के जो बार में आने वाला बशीर अद्दीन महमूद था उसमें एक बियान दिया था उसको कुफर की नजर असबाब पर होती है मुसल्मान की नजर अल्ला की कुवत और ताकत पर होती महनत करता है लेकिन अपनी महलत को काम्याबी का सबब नहीं समझता है वो समझता है कि इस महलत में आजिए अल्ला ताला इसमें जान डालते हैं और इसको कबूर कर ले तो फर्माने लगे कि बिशीर अद्दीन महमूद ने कहा था कि ये जो मुसल्मान है ये जो मुसल्मान है निर्दे को नहीं मानते हैं चूड़े और किवारों की तरह चूड़े और किवारों की तरह दस्त बस्ता दस्त बस्ता मेरे सामने खड़े होंगे दस्त बस्ता मेरे सामने खड़े होंगे उसमें ये मुल्ला अता उल्ला होगा मुला बदायूनी होगा मुला मुहम्मद जबी होगा हमारे बजर्गों के नाम लिए और इस तरह लर्जा और तर्जा होगे जिस तरह फटा मक्रा के दिन कुपार मक्र इसका खुत्वा आद भी मिल जाएगा तो फर्माने लगे कि कितना कर्रो फर्टा और कितनी अल्ला ताला की महर्मानी होई कि चूड़े और क्मारों में चले चूड़े और क्मारों में चले चूड़े और हक उजागर हुआ और हक वाज़े हुआ तो आप देखने में यहां आया तो मुझे गुला मुस्तफा हदरत मौलाना वुलाम मुस्तलाम कहने लगे कि एदुल फिदर नहीं पड़ी मैंने का बहुत अच्छा हुआ उसने का हाँ जुम्ह की नमाद नहीं पड़ते यहां बहुत अच्छा हुआ कहां महले की महले की जो इन्होंने अबादत गाने बनाई है वहां जमानी होते और यह कहते हैं कि घरों महीं पड़ लो मैंने कहां अल्ला ऐसा दिन ले आए कि बनाई हुई इनकी हो नमाद हम पड़े ठी? बनाई हुई इनकी हो नमाद हम पड़े और अल्ला इन्हें हिडायत यह यहां नमाद पड़े तो आपका यहां गुम्राह की वज़े से वो पलड़ के दीन पर आ जाए और जो गुम्राही पहलाते हैं मुसल्मान उनके शर्ट से बच जाए तो अगर कोई मेरे साथी नराज नहूं तो सची बात है कि अगर हम ये कह दें कि अब हमारे ये तीन चाल प्राकी कांफरंसें और ये एक जमाख और आपका आना और हसना और उसकराना ये जशने खत्मे नबूद है ये जशने खत्मे नबूद है अल्लाभ आला ने मुसल्मानों को इस फितने के तबील ज़द ज़ेहत के बात अधाकी है दलाई के एतबार से फैप्रों के एतबार से उपर से मीचे तक एक जहां कानुन आगया था जा उलभ साथ ले आये थे अल्ला उन्हें बड़ी के रहमत करें दुन्यां दे चले गए जाए कि ये अजान नी दे सकते हैं ये मीनार नी बना सकते हैं ये कलमत बने नी और कारभाई मुसल्मानों ने के एसे दि, मुसल्मानों ने कि अब ये है जैसे बिला चुहे पो फगड़ता है, तो मुसल्मान इस तरह गदेदा लेते हैं अगर रितार चापा है पो पकड़ लिया अगर तो बैज लगाया है पोकड़ लिया अब वो अदालत में खड़ा है अब तुपानी साब लोसो की रिवान से पकड़ा बेज उतारा एक मुटा मारा जाजी ने कहा ये का फिया कार किसमें बेज़ मों लगाए उसने कहा अच्छा अच्छा अब ये है कि ये तो लगाना जुरूम है तो लगाना ने इनको जलील और खार किये जितना कि मिर्ज बुला महद जजल भराया था और मुशल्मानों को लगाना ने बहुत तक्लीम की बात की कि हज़ूर अलेष सेलाम की इहानत करे तोहीन करे मुशल्मानों को बुरा भला कहे उने गालिया दे उनकी तहकीर करें माल और दौलत की बुनियाद पर और अब अल्ला ताला ने बेदस्तोपा मुसल्मान ने हद्थे मुसल्मान और ये थे किस तरह इस शहर के अंदर इतना बड़ा इत्मार और इतना बड़ा वल्वला और जोशो खरोश आप अपने दिलों की खुषी देखें और उनकी मायूशी देखें अल्ला ताला बस क्यामत के दिन हम सब को हदूर अलिह से ज्ञ्ड़े के दिए जम्वा कर देखें और ब दो बातें और किया दिए हदिश शरीभ में आता है हदीश शरीम में आता है हुजूर अल्यूस चलाम फर्माने लगे कि मस्चिद में बेरा आना हुआ तो सहावाए किराम बैठे थे हल्का बना रखा था बातों में मस्ट थे बातों में अपनी अपनी बातों में लगे हुए थे तो एक कह रहा था कि आदम सफी उल्ला आदम को अल्ला ताला में स्यून रखा है यह ते मोती तुने जाती है और एक कह रहा था कि